योग शरीर और मस्तिष्क को संतुलित रखता है, साथ ही प्रकृति से जोड़ने का सबसे सुरक्षित माध्यम भी है। इसी माध्यम को जन जन तक पहुंचाने का एक प्रयास हुआ second international yoga Ayurveda and wellness exhibition the Yogshala expo दो हज़ार सत्रह के रूप में। सोलह जून से अठारह जून तक ministry of Ayush और ministry of tourism के सपोर्ट से आयोजित ये इवेंट प्रगति मैदान न्यू दिल्ली में हुई। अतिरिक्त पाठ्यक्रम गतिविधियों द्वारा इस कार्यक्रम की शोभा अगले दो दिनों में कुछ और बढ़ी, जिसमें कई नामचीन हस्तियों की उपस्थिति नजर आई।
मन और शरीर एकाग्र होकर के मनुष्य, हम मनुष्य रूप में क्यों आए हैं धरती पे, इसका अगर सोचने का कोई यत्न भी है तो वो योगा ही है, जो सवेरे हम लोगों को ऐसा करते से मुझे महसूस हुआ। तो ये तो मैं नमो गंगे जो ट्रस्ट है उनको भी thanks करता हूँ। कहते हैं कि पीर वो क्या समझेगा जिसने नहीं भोगा, पीर वो क्या समझेगा जिसने नहीं भोगा, अब तो जो होगा वो योगा से ही होगा। <laughs> आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। ये खुश हो गए। जय हिंद।
योग तो बहुत बड़ा विशद, इसके बारे में जितना विस्तार से कहा जाए उतना ही कम है। और मैं तो योग को आनंद का विषय मानता हूँ। परमात्मा से मिलने का सिर्फ एक बड़ा सुगम रास्ता योग, जो समाधि तक ले जाता है। भक्ति में समर्पण होता है, लेकिन योग में अपने आप को इतने ऊंचे लेवल तक हम पहुंचा लेते हैं कि स्वयं परमात्मा के से एकाकार हो जाते हैं। यहाँ दर्शन की तो कोई बात ही नहीं होती, यहाँ तो परमात्मा से एकाकार की बातें हैं, आनंद की बातें हैं।
योगशाला एक्सपो के तीसरे दिन मुख्य अतिथि के रूप में पधारे बीजेपी के vice president mister Shyam Jaju.
Yoga कोई दो तीन साल में नया थोड़ी शुरू हुआ है, पर उसको नए परि, परिभाषा में प्रस्तुत करने का काम इस सरकार ने किया है, देश विदेशों में किया है। और आम आदमी को इससे लगने लगा, पहले जो एक क्लिष्ट भाषा में आत्मा का उन्नयन करने के लिए योगा है, ये कहने के बजाय दिल्ली के आम आदमी को जब ये कहा गया कि तेरा वेट कम करने के लिए योगा है, तेरी एफिशिएंसी बढ़ाने के लिए योगा है, तेरी ऊर्जा बढ़ाने के लिए योगा है, तेरा व्यक्तिमत्व विकसित करने के लिए योगा है, तो उसके ये ध्यान में आ गया।
इस योग प्रदर्शनी का मुख्य आकर्षण बनी डिफरेंट स्टेज परफॉर्मेंसेस।
साथ ही योग प्रदर्शनी के सभी एग्जिबिटर्स और चित्र प्रदर्शनियों के विजेताओं को सम्मानपूर्वक पुरस्कृत किया गया। इस योग प्रदर्शनी में अन्य चिकित्सा पद्धतियों को भी शामिल किया गया, जैसे योग, यूनानी, आयुर्वेदा और होम्योपैथी। namo gange trust के चेयरमैन मिस्टर विजय शर्मा ने अपने विचार कुछ इस तरह व्यक्त किए।
योग एक ऐसी चीज़ है, एक ऐसी शक्ति है जिससे आप बिना किसी मेडिसिन के, बिना किसी ऑपरेशन के अपनी बीमारियों का सफल इलाज कर सकते हैं।
बी जे पी के vice president mister Shyam Jaju ने कहा,
नरेंद्र मोदी जी देश के प्रधानमंत्री बनने के बाद इस देश की विरासत, इस देश की संस्कृति, इस देश के श्रद्धा स्थान और इस देश की अस्मिता, इसका एक नया डायमेंशन देश में प्राप्त हुआ है और इसका परिणाम केवल देश तक सीमित नहीं है, देश विदेशों तक एक नए कीर्तिमान स्थापित हुए हैं। इस प्रकार से कार्यक्रमों से लोगों में उत्साह बढ़ता है, लोगों में नॉलेज बढ़ती है, लोगों की उत्सुकता बढ़ती है और लोग इसको फॉलो करने में प्रवृत्त किया जाता है। ऐसे उपक्रमों का मैं स्वागत करता हूँ।
आयोजन में शामिल हुई जानी मानी हस्तियां, जिन्होंने योग प्रदर्शनी के बारे में अपने विचार कुछ इस तरह व्यक्त किए।
भारत में उन योजनाओं को जन जन तक पहुंचाने में कामयाब हो जो भारत सरकार करती हो, तो ऐसे हर प्रयास की तारीफ होनी चाहिए। तो नमो गंगे ने जिस प्रकार से योग को और योग के साथ साथ और भी कई लोग यहाँ पे अपना प्रचार प्रसार कर रहे हैं, इनक्रेडिबल इंडिया अपना दिखा रहा है, आयुष मंत्रालय अपना अपने कार्य बता रहे हैं, तो सबको जोड़ करके एक साथ खड़े कर देना और योग को लोगों में पॉपुलर करना, ये बहुत बड़ा काम कर रहा है नमो गंगे। और नमो गंगे जो ट्रस्ट है उसको मैं बहुत बधाई देता हूँ।
आज इस योग को इंटरनेशनल योग दिवस जो बनाया गया है हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर ने, वो इंडिया को पूरे वर्ल्ड में एक अपना एक आइडेंटिटी, अपना नाम मिला है और आने वाले फ्यूचर में ये सब एक्टिविटी करने के करने से ही हम छठे ऐसे कंट्री वर्ल्ड की टॉप सिक्योरिटी कंट्रीज़ में एक बनने जा रहे हैं।
मुझे बहुत खुशी है और मुझे यहाँ आकर भी देखकर बहुत अच्छा लगा। शायद बहुत कम जगह ये एग्जीबिशन इस तरह लगी है और एग्जीबिशन ग्राउंड में लगी है, उससे लोगों में बड़ा उत्साह भी है और बहुत सारे यहाँ लोग देखने भी आएंगे। ये प्रचार है जो अब सारी दुनिया में फैल रहा है, नेचुरल चीज़ों का इस्तेमाल और फिर उसका इस्तेमाल और बने कैसे और उसको कैसे इस्तेमाल किया जाए वो यहाँ पे दिखाते हैं। मैं अपनी बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूँ।
अभी योगशाला जैसी अनेकों प्रकार की फाउंडेशन, संस्थाएं, एन जी ओज, ऋषि मुनि सब भारत सरकार के सहयोग से, माध्यम से जन जन तक पहुंच रहे हैं। आज पूरे देश में हर ब्लॉक में इक्कीस जून को योगा किया जाएगा तो नेचुरली लोगों को उसको उनका महत्व पता लगेगा धीरे धीरे। तो पहले एक होता है, फिर दो होता है, चार होते हैं, धीरे धीरे आने वाले वक्त में साल दो साल के अंदर योग से निरोगी व्यक्ति रहेगा और स्वस्थ रहेगा, ये हर व्यक्ति जान जाएगा, पहचान जाएगा और धीरे धीरे उसको अडॉप्ट करेगा।
पिछले दो तीन सालों में भारत के अंदर ऐसा वातावरण बना है कि योगियों की क्षमताओं पर लोगों को अब अभिमान होने लगा है और स्वास्थ्य के प्रति, आत्मा के प्रति, आध्यात्म के प्रति और आध्यात्म प्राप्ति के लिए योग का क्या महत्व है हमारी युवा पीढ़ी जान रही है और उसमें पूरा उत्साह दिखा रही है, पूरा विश्व इसको समझ रहा है। तो इसे देख करके आनंद भी आता है, गर्व की अनुभूति होती है। तो इतना अच्छा कार्यक्रम हुआ है, उस सब के लिए कार्यक्रम के आयोजकों के लिए बहुत बहुत बधाई।
इस मौके पर एग्जीबिटर्स ने अपनी खुशी जाहिर करते हुए कहा,
इस तरह के प्रोग्राम बहुत कम होते हैं और अब तो कई दिशा में योग को बहुत इंटरनेशनल फेम मिल गया है जो कि पहले नहीं था, जिससे हमारे देश की ख्याति भी बढ़ी है। बट ये इस तरह के प्रोग्राम बहुत ही यूजुअली बहुत कम होते हैं। ये एक ज़्यादा अवेयरनेस के साथ होना चाहिए। इसकी थोड़ी सी अवेयरनेस कम देखने को मिल रही है जो बढ़नी चाहिए। लेकिन यहाँ जितने भी लोग आ रहे हैं उनको ऑलरेडी अवेयरनेस है, तो ये इन प्रोग्राम का ही है और ऐसे प्रोग्राम होते रहने चाहिए।
ये बहुत अच्छा एक मिशन नमो गंगे वालों ने चलाया, नमो गंगो और दैनिक जागरण, साथ में आयुष मंत्रालय का भी इसमें सपोर्ट है। ये एक बहुत ही अच्छा मिशन है। इसमें एक ही छत के नीचे आयुर्वेद, योगा, सिद्धा, होम्योपैथी और नेचुरोपैथी, ये सारे सिस्टम एक ही छत के नीचे हैं, एक ही रूफ के नीचे हैं और सबको एक दूसरे को जानने का मौका मिलता है। और जितने भी लोग यहाँ आ रहे हैं उनको पता लगता है कि आयुर्वेद जो है एक साइंटिफिक रिसर्च है।
Yogshala, it's a very good uh, initiative. Like people uh, these days, they have they are moving to a healthy side, but uh, most of the people, they don't have much idea about what actually uh, yoga is and what Ayurveda is and what healthy what uh, healthy habits are. You don't have to actually change all of your habits to be healthy. There are small things that you can change and you can be healthy.
Yogshala expo में हम फर्स्ट टाइम पार्टिसिपेट कर रहे हैं और जैसा हमने सुना था वैसा ही पाया है। यहाँ पे बहुत अच्छा गैदरिंग है और लोगों में बहुत क्यूरियोसिटी है आयुर्वेद को लेके और अच्छा प्रमोशन मिल रहा है हमें। योगशाला के एग्जीबिटर्स ने और ऑर्गेनाइजर्स ने बहुत अच्छा एफर्ट किया है कि लोगों को यहाँ तक लेके आएँ, आयुर्वेद के बारे में बताएं और योगा के बारे में बताएं और इससे अच्छा प्रमोशन मिल रहा है।
मुझे यहाँ पे आके काफ़ी अच्छा लगा। काफ़ी नए नए लोगों को एक ही फ्लोर पे देखने को मिला। एक ही जगह पे पूरे हेल्थ से रिलेटेड चीज़ें लोगों को मिल रही है।
पता नहीं दिल्ली के बारे में लोग कितना जानते हैं, लेकिन ऐसी जगह पे आके वो बहुत सारी चीज़ों को एक ही जगह पे देख सकते हैं, मिल सकते हैं।
योगशाला एग्जीबिशन के लिए मैं thanks कहना चाहूँगा, क्योंकि उन्होंने एक अंडर वन रूफ हम लोगों को सबको, जितने भी यहाँ पर ऑर्गेनाइजर और जो भी पार्टिसिपेशंस हैं उन सबको इकट्ठा किया है ताकि लोग आ सकें और इसका बेनिफिट उठा सकें।
योगशाला एक बहुत अच्छा इवेंट है जो नॉर्मल पब्लिक के लिए योगा और आयुर्वेद को प्रमोट करने के लिए एक बहुत बड़ा इवेंट किया गया है। Namo Gange Trust को मैं धन्यवाद देना चाहूँगी।
ऑर्गेनाइजेशन को यही कहेंगे कि कीप it up और ऐसे ही एग्जीबिशन करते रहे योगा के related.
I think we should uh, participate in such kind of events more. They should come out with a larger scale where more and more uh, companies should come, and uh, it should be on bigger platform so that uh, more and more company uh, peoples can come and take the benefit of Ayurvedic uh, science.
Uh, Yogshala, it was a great experience for Medanta. Uh, uh, we screened somewhere around four hundred people. We, we were doing uh, sugar, uh, B P and consultation with the Ayurvedic doctors from Medanta. It was a great experience. काफ़ी लोग यहाँ आए, काफ़ी queries थी उनकी।
मैं योगशाला को thanks पे करता हूँ कि उन्होंने अपने आयुर्वेदिक के साथ साथ हम लोगों को भी ऑफ़र किया डायग्नो लैब को, क्योंकि वो सभी लोग जानते हैं कि हम आयुर्वेदिक के साथ साथ अगर हम पैथोलॉजी टेस्ट कराते रहेंगे और अपने हेल्थ के बारे में कॉन्शियस रहेंगे तो उनके लिए बेस्ट ऑफ the best ये ऑप्शन रहता है कि वो ब्लड टेस्ट कराते रहें, क्योंकि आयुर्वेदिक में कोई भी ब्लड टेस्ट अवेलेबल नहीं होता है। वो सिर्फ डिसीज़ को स्लोली स्लोली उसको ठीक करते हैं, बिल्कुल जड़ से ख़त्म करते हैं। और मैं फिर से thanks पे करूँगा योगशाला का।
बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है वो हम लोगों के लिए भी और वो क्लाइंट्स के लिए भी, कि यहाँ पे आके आपको ऑल टेक्निक्स एक ही you know कि एक प्लेटफॉर्म पे मिलती हैं, तो हमें बहुत अच्छा लगा। उम्मीद करते हैं कि आगे भी इन फ्यूचर में इस टाइप की जो योगशालाएँ वो होंगी।
योगशाला ये इनका इनिशिएशन अच्छा है, सेकेंड ईयर है एंड I think ये नेक्स्ट ईयर से और अच्छा जाएगा, विजिटर्स और आएंगे एंड हमारे लिए भी अच्छी बिगनिंग है and we will plan to come here again next year also and I think organizers are doing their best and which is good.
योग शरीर और मस्तिष्क को एक साथ संतुलित करके प्रकृति से जोड़ने का सुरक्षित माध्यम है। इसी माध्यम की जागरूकता नजर आई Namo Gange Trust द्वारा आयोजित second international yoga Ayurveda and wellness exhibition the Yogshala expo दो हज़ार सत्रह के रूप में। भविष्य में भी इसी तरह के आयोजन निरंतर होते रहें, लोग योग से जुड़ें और इसे जानें। इसी संकल्प के साथ इस प्रदर्शनी का सफलतापूर्वक समापन हुआ।